एक बार फिर से हमारे YouTube channel extra adventure hub में आप तमाम लोग का स्वागत है। तो rakesh mishra जी का एक बहुत ही प्यारा और बहुत ही धमाकेदार सॉन्ग रिलीज हुआ और एक दिन में 1.5 मिलियन व्यूज जाना ये काबिलियत तारीफ है। Malai baraf एल्बम का नाम है Malai baraf, rakesh mishra ने गाया है और इस गाने को जिस तरीके से निभाया वाकई में भाई मेरे और बाकी के सिंगरों को इनसे सीखना चाहिए। 4K में रिकॉर्ड किया गया है ये गाना। बैकग्राउंड देखिएगा तो दिल खुश हो जाएगा, वीडियो का क्वालिटी देखिएगा तो खुश हो जाएगा। गाने की बात बाद में करते हैं, लेकिन सबसे पहले इस गाने में गाने को जिस तरीके से रिकॉर्ड किया गया है, 4K का जो कैमरा है उस कैमरे का इस्तेमाल बखूबी किया गया है इस गाने में। अब अगर आप इस गाने को पूरी तरीके से देखिएगा तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हम भोजपुरी गाना सुन रहे हैं, आपको ऐसा लगेगा कोई बॉलीवुड का बेहतरीन गाना सुन रहे हैं। इस गाने का मेन आकर्षण का केंद्र Malai baraf है, क्योंकि गर्मी का सीजन है तो उसी पे आधारित ये गाना rakesh mishra ने गाया है। और बाकी के सारे इंटरव्यूज में यही बोले हैं rakesh mishra कि गाना Malai baraf है, लेकिन इसमें किसी भी तरीके का कोई भी अश्लील ना दिखाया गया है ना गाया गया है। और सच्चाई यही है कि इस गाने में किसी भी तरीके का कोई भी अश्लील ना दिखाया गया है ना गाया गया है। लेकिन सबसे बेहतरीन चीज इस गाने में जो है वो आपको इस वीडियो का जो लोकेशन है, जो सेटअप है वो है।
ये देख रहे हैं, कुछ आपको अलग सा फील होगा अगर आप इस गाने को सुनिएगा वीडियो में, वही 4K में, तो आपको एकदम से बहुत ही अलग देखने को लगेगा और बहुत ही खूबसूरत है।
हर चीज पे मेहनत किया गया है इस एल्बम में, इस गाने को कंप्लीट करने में, क्योंकि 4 मिनट 17 सेकंड का ये गाना है और गाने में हर चीज पे ध्यान दिया गया। अब मैं गाने पे आ जाता हूं। rakesh mishra का गाना आप जानते ही हैं, सोच समझ के गाना गाते हैं। ऐसा नहीं कि आज गाना गया तो 4 दिन के बाद फिर से किसी कंपनी पे रिलीज कर देना है गाना, तो ऐसा नहीं है। rakesh mishra का एकदम से एकदम सॉलिड और सटीक गाना होता है, सोच समझ के गाना गाते हैं। इनको पैसे की लालच नहीं है, लेकिन हाँ लालच एक चीज की है और वो है गाने की क्वालिटी, गाने की बोल और गाने में जिस तरीके का कॉन्सेप्ट है उस चीज का लालच है। और सच में बता रहा हूं, वो चीज, वो लालच हर किसी सिंगरों में होना चाहिए, सिर्फ पैसा ही लालच नहीं होता है। इस गाने में एक्ट्रेस की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये एक्ट्रेस नहीं है, ये कोरस है। लेकिन rakesh mishra जी कोरस से उठा करके इस एक्ट्रेस को अपने साथ लीड रोल करवाए हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है एक्ट्रेस का मतलब होता है जीरो फिगर, ठीक है, हमारे पास भी है, खैर उस पर बात नहीं करेंगे। एक्ट्रेस का मतलब होता है जीरो फिगर, देखने में बहुत ही बेहतरीन एकदम से कंटाप टाइप की लौंडिया होना चाहिए, लेकिन इसमें एकदम से गुलुल फुलुल गोल मटोल टाइप की लौंडिया है, जो कि ये हमें पसंद नहीं है और शायद किसी भी ऑडियंस को पसंद नहीं होगा। लेकिन हाँ, गाने में जिस तरीके एक्ट्रेस का मेकअप किया गया, वाकई में भाई मेरे मेकअप मैन का भी टू गुड। ये आप देख सकते हैं इस गाने में दो जगह का लोकेशन दिखाया गया, सिर्फ ज्यादा नहीं, दो जगह का लोकेशन, और वो भी बहुत ही बेहतरीन लोकेशन। सबसे पहले वो जो मच्छरदानी वाला जो बेड पे रहते हैं और मच्छरदानी लगाने की बात करते हैं, एक वो हो गया। और जो हीरोइन है, एक्ट्रेस है गोल मुलोल, वो बोलती है हमें Malai baraf चाहिए। बस इसी पे ये गाना है, पूरी तरीके से इसी पे फिल्मा दिया गया है गाना, ठीक है। इसमें ज्यादा कुछ इगड़म बिगड़म तिगड़म बाजी नहीं दिखाया गया, एकदम साफ सुथरा नीट एंड क्लीन गाना है। इसमें जो कोरस लोग हैं उन लोगों का कुछ ही जगहों पे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसमें जो मोन्टू करके कोई एक कोरियोग्राफर है, उनका कोरियोग्राफर का कोई लेना देना नहीं इस गाने में, किसी भी तरीके का कोरियोग्राफर का कोई मतलब ही नहीं था, लेकिन फिर भी उनके माध्यम से कोरस लोग आए होंगे तो उनको नचा दिया गया है। लेकिन बहुत ही एकदम ज्यादातर ये गाना स्लो मोशन में ही बनाया गया है, तो आपको एकदम से ऐसा लगे, क्योंकि मैं हर गाने का review करता हूं तो एकदम से बोल्डनेस, एकदम तेजी से मैं बोलता हूं, लेकिन जिस तरीके का गाना मैं करीबन 3 से 4 बार गाना सुना, एकदम से मैं स्लो हो गया, ठीक है, एकदम से स्लो हो गया। और सच्चाई यही है कि इस गाने का प्रमोशन बहुत बड़े बड़े कंपनी ने करा है, न्यूज चैनल तक भी इस गाने को किया है, करेगा भी, जाहिर सी बात है भाई मेरे, अश्लील आप गाना नहीं कहिएगा, साफ सुथरा नीट एंड क्लीन और बहुत ही खूबसूरत गाना गाइएगा, जाहिर सी बात है हर कोई प्रचार करेगा और हर कोई आपके बारे में बात करेगा। तो मैं भी यही कहना चाहता हूं कि ये गाना बहुत ही बेहतरीन है, rakesh mishra का आवाज है, बम्फड़ आवाज है, इसमें कोई डाउट नहीं है। शिल्पी राज ने इस गाने को कंबाइन किया है, मतलब डुएट किया है rakesh mishra जी के साथ। शिल्पी राज का तो भाई कहना ही नहीं है, छोटे से लेकर के बड़े सिंगरों तक के साथ गाना गा सकती हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। और शिल्पी राज का जो आवाज है, जो लाइन है ना भैया मेरे, दिल खुश हो जाता है। इस गाने की हर चीज मैं बता देता हूँ, camera, cameraman, video quality, direction, choreographer, singer, female singer, actress, इन तमाम लोगों का इस गाने में 100% देने का कोशिश किए हैं। और जो कहा गया ना, जो मेहनत करता है उसी को कामयाबी मिलती है, तो बस यही है। इस गाने में 3.5 स्टार रेटिंग्स मैं दूंगा, क्योंकि ये गाना rakesh mishra जी का एकदम से बेहतरीन और नंबर 1, मतलब कहा कि फर्स्ट क्लास नहीं वर्ल्ड क्लास गाना है। इस गाने को मैं 3.5 स्टार रेटिंग्स दूंगा, क्योंकि ये जो गाना है पूरी तरीके से बेहतरीन गाना है। rakesh mishra का पहला गाना मैं review कर रहा हूं, उम्मीद करूंगा कि इससे भी बेहतर बेहतर गाना rakesh mishra जी गाएं और शिल्पी राज जी गाएं, ताकि उनका भी मैं review करूं, ठीक है। I think आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, और rakesh mishra जी का अगर फैन है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा इससे भी बेहतर बेहतर गाने का review मैं कर सकूं। तब तक के लिए मुझे इजाजत, जय हिंद।